Hi friends, money maker two three zero seven में आपका बड़े दिल से स्वागत है। आज हम बात करने वाले Vodafone Idea shares के बारे में, जो फ्राइडे ट्रेडिंग सेशन में आप सबको देखने को मिला है। ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट में जाके मैसिव डील हुआ है। इस वजह से आपका जो ब्रेकिंग न्यूज़ निकल के आया है, उस वजह से Vodafone Idea में ट्वेंटी परसेंट का अपर सर्किट में जाके लॉक हो चुका है और फिफ्टी टू वीक हाई पे भी जाके क्लोज हुआ है। क्या हुआ था सब कुछ बात करेंगे। मैसिव डील हुआ है टू थर्टी थ्री करोड़ का और सबसे बड़ी बात है कि ट्वेंटी परसेंट में इसलिए आपका जाके क्लोज हुआ है। और देख सकते हो कि ट्वेंटी नाइन दिसंबर को एक अच्छा खासा Vodafone Idea में ट्वेंटी परसेंट का सर्किट लगते हुए दिखा है। डील क्या है कि अपना फंड रेज कर रहा है, फंड रेज कर रहा है, अपनी अपना ही शेयर को बेचते हुए फंड रेज कर रहा है। सोलह करोड़ के शेयर्स को बेचते हुए आपका टू थर्टी थ्री करोड़ का आपका फंड रेज कर रहा है और ये डील ट्रांजैक्शन हो चुका है और इस वजह से स्टॉक में एक अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिला है। अब क्या करना चाहिए ये हम सब कुछ बात करेंगे। इससे पहले हम चलते हैं Vodafone Idea share के स्टॉक के चार्ट पे। तो देख सकते हो कि एक अच्छा खासा आपका रेजिस्टेंस बना हुआ था, कौन सा लेवल 14.65, 14.65 स्टॉक में बहुत बड़ा एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था जो आपका 52 वीक हाई भी था और उसको 52 वीक हाई था आपका, अगर देखा जाए तो ये बिंदी मतलब 15.025 और इस सबको क्रॉस करके एक हाई वॉल्यूशन में, एक हाई वॉल्यूम में आपका एक अच्छा खासा आपको देखने को मिला बीस परसेंट के सर्किट। और अभी क्या करना चाहिए, अभी ये बन चुका है आपका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का, लेकिन ये बहुत वोलाटाइल स्टॉक है। मैं बोलूँगा इसमें बहुत सोच समझ के आपको बाई करना चाहिए और बाई करने का प्रॉफिट बुक करना ही मेन रीज़न है। तो बहुत सारा काउंटर खुला हुआ है, कभी भी मैं इस स्टॉक में अभी बाई करने के लिए नहीं बोलूँगा आपको। इस ऐसे स्टॉक से सावधान रहना चाहिए क्योंकि एक दो दिन आपका न्यूज़ के चलते एक तेज़ी आएगा, उसके बाद एक्चुअल में इस कंपनी का देख सकते हो कि टर्नओवर उतना ज़्यादा नहीं है जिस जिस हिसाब से जियो का है, जिस हिसाब से आपका दूसरा कंपनी का है, एयरटेल का है। तो कप एंड हैंडल पेटल बनाने के बाद ब्रेकआउट दिया है तो सस्टेन करेगा। 15 अभी क्या है कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा 15 का लेवल। और बाई करना चाहते हो तो करंट मार्केट प्राइस में बाई कर सकते हो, लेकिन बहुत ही स्मॉल क्वांटिटी में मेरे ख्याल से अवॉइड करना सही रहेगा। और टारगेट 18 का टारगेट अभी जा सकता है, क्योंकि 18 का टारगेट जाने के बाद फिर से स्टॉक में थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आना लाजमी है। तो ये ट्वेंटी, ट्वेंटी जनवरी के अंदर 18 का टारगेट हिट करेगा और ऊपर से कंसोलिडेट होने के बाद नीचे आने का ही इसका मेन रीज़न है, क्योंकि फंड रेज होने के बाद भी अगर रेवेन्यू ग्रोथ और सेल्स ग्रोथ नहीं बढ़ेगा तो कोई फ़ायदा नहीं होगा ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट करने का। तो ऐसे स्टॉक से थोड़ा अवॉइड करना सही रहेगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना। आप ही का चैनल है money maker two three zero seven. Thanks for watching.